नमस्कार, मैं डॉक्टर विकास शर्मा हूँ। मैं एक डर्मेटोलॉजिस्ट और हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन हूँ DermaOne Clinic में। सफेद दाग का इलाज कैसे किया जाता है, आज इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं। सफेद दाग, जिसे फुलवेरी या विटिलिगो के नाम से भी जाना जाता है, एक बहुत ही आम स्किन की बीमारी है। इसमें स्किन के किसी भी हिस्से में सफ़ेद रंग के छोटे-छोटे या बड़े दाग बन सकते हैं। यह आमतौर पर स्किन तक ही सीमित रहती है और इससे यूजुअली कोई स्किन के अंदर या बॉडी में कोई यूजुअली प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि विटिलिगो दिखता कैसा है, कैसा होता है, इसका इलाज कैसे कर सकते हैं, इसमें खान पान में क्या परहेज़ करने होते हैं, क्या चीज़ें आपको खानी चाहिए जिनसे आप विटिलिगो का इलाज अपने अच्छे तरीके से कर सकते हैं। विटिलिगो को ल्यूकोडर्मा के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें शरीर पर सफेद दाग पड़ जाते हैं। अब कई लोग इसे कंफ्यूज करते हैं बाकी बीमारियों के साथ। अब आपको समझना ये ज़रूरी है विटिलिगो और बाकी बीमारियां जिनमें हल्के रंग के निशान पड़ रहे हैं उनमें फ़र्क क्या होता है। विटिलिगो में या ल्यूकोडर्मा में स्किन पे जो दाग पड़ेंगे वो करीब करीब पूरे तरीके से सफ़ेद होंगे। शुरुआती स्टेजेस में ऐसा हो सकता है कि उनमें निशान में जो रंग है वो हल्का पड़ जाए, यानी नॉर्मल स्किन के मुकाबले वो थोड़ा हल्का नज़र आए और ग्रेजुअली जैसे जैसे टाइम बीतता जाए वो पूरे तरीके से सफ़ेद हो जाएं। जबकि बाकी बीमारियां जो इससे मिलती जुलती नज़र आती हैं, जैसे कि कुष्ठ रोग या फिर कुछ फंगल इन्फेक्शंस जो कि छाती या पीठ पे देखे जाते हैं, या फिर और भी किसी कारण से जो निशान पड़ते हैं, वो यूजुअली हल्के रंग के होंगे। उनमें कुछ ना कुछ पिगमेंट ज़रूर बचा हुआ होगा, लेकिन वो हल्के रंग के होंगे। कुष्ठ रोग से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं आप ये भी देखकर कि उस दाग में कहीं सूनापन तो नहीं है, यानी कि उस दाग पे छूने पर अगर आपको सूनापन महसूस होता है, यानी छूना महसूस अच्छे तरीके से नहीं पता चलता है, तो वो कुष्ठ रोग होने के ज़्यादा चांसेस हैं, ना कि विटिलिगो। विटिलिगो में छूने पर सब कुछ नॉर्मली पता चलता है। विटिलिगो और अन्य तरीके के सफ़ेद रंग के या हल्के रंग के दागों में जो कन्फ्यूजन है, जैसे कि कुष्ठ रोग या विटिलिगो में, उसके कारण काफ़ी सारे लोग ऐसा मानते हैं कि विटिलिगो छूने से फैल सकता है, पर ये बिल्कुल गलत है। मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि आपको विटिलिगो के मरीज़ों के साथ भेदभाव नहीं करना चाहिए। विटिलिगो एक छूने से फैलने वाली बीमारी नहीं है। अगर किसी को सफेद दाग है और अगर आप उसे छूते हैं तो वो आपको नहीं फैल सकता है। अब बात करते हैं विटिलिगो में किस प्रकार के लक्षण देखे जाते हैं। विटिलिगो ल्यूकोडर्मा या फुलवेरी में अगर आप देखेंगे तो उसमें सफ़ेद रंग के छोटे-छोटे निशान बन जाते हैं। ये निशान आमतौर पर स्किन पर लिमिटेड होते हैं, कभी-कभी म्यूकोजा जैसे लिप्स पर या गुप्तांगों पर भी हो सकते हैं। कभी-कभी ऐसा भी देखा जा सकता है कि विटिलिगो की वजह से आपके बाल भी सफ़ेद हो गए जहाँ पर आपको विटिलिगो का निशान हुआ। विटिलिगो में होने वाले सफेद दाग कुछ एक छोटे हिस्से तक लिमिटेड रह सकते हैं, जैसे सिचुएशन में इन्हें फोकल विटिलिगो कहा जा सकता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर किसी के हाथ पे ही निशान है सिर्फ, तो उसे फोकल विटिलिगो कह सकते हैं।
इसके अलावा जनरलाइज्ड विटिलिगो भी हो सकता है। मान लीजिए कि किसी के पूरे शरीर में 60-70 परसेंट बॉडी एरिया में या उससे भी ज़्यादा एरिया में विटिलिगो के निशान है तो उसे जनरलाइज्ड विटिलिगो कहा जाता है। फिर एक सेगमेंटल प्रकार का विटिलिगो भी होता है, जैसे कि अगर किसी को एक नर्व के अलोंग, जैसे फॉर एग्जांपल हमारी चेस्ट पे जो नर्व्स होती हैं वो पीछे से रीढ़ की हड्डी से छाती की तरफ आती हैं, तो अगर इसी पैटर्न में किसी को अगर विटिलिगो है तो उसे सेगमेंटल विटिलिगो कहा जाता है। अगर किसी को सिर्फ हाथों पे और पैरों की जो टिप्स होती हैं इन जगहों पर विटिलिगो है तो उसे एक्रोफेशियल विटिलिगो, जिसमें होंठ भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, एक्रोफेशियल विटिलिगो कहा जाता है। अब ये जान लेते हैं कि विटिलिगो क्यों होता है। विटिलिगो या सफेद दाग की बीमारी आमतौर पर ऑटो इम्यून होती है, यानी कि आपकी बॉडी की इम्यूनिटी गलती से स्किन में रंग पैदा करने वाले सेल्स, जिन्हें मेलानोसाइट्स कहा जाता है, उनको मार देती है। ऐसी ऑटो इम्यून कंडीशंस और भी होती हैं। एक ऑटो इम्यून डिजीज़ का टाइप है विटिलिगो। इसके अलावा विटिलिगो अनुवांशिक भी हो सकता है, यानी अगर पेरेंट्स में है तो बच्चों में हो सकता है। विटिलिगो सेगमेंटल विटिलिगो खास तौर पे नर्व से निकले केमिकल्स के वजह से भी हो सकता है। विटिलिगो चोट लगने की वजह से भी हो सकता है कहीं पर। इसके अलावा कभी-कभी ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस यानी कि फ्री ऑक्सीजन रेडिकल्स बनने से हमारी बॉडी में मेलानोसाइट्स या स्किन में रंग पैदा करने वाले सेल्स जो हैं वो डैमेज हो सकते हैं, इस वजह से भी विटिलिगो हो सकता है। अब हम बात करते हैं सफेद दाग के इलाज या विटिलिगो के इलाज के बारे में। सफेद दाग का इलाज डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप का विटिलिगो है। अगर मान लीजिए आपको सिर्फ एक या दो निशान हैं स्किन पर जो कि बहुत लिमिटेड हैं साइज़ में, उस सिचुएशन में हम लोग आमतौर पर सिर्फ लगाने की क्रीम्स देते हैं, जैसे कि स्टीरॉयड क्रीम्स या टैक्रोलिमस की क्रीम्स। इस तरीके की क्रीम्स को लगाने से आपके जो छोटे दाग हैं वो आमतौर पर जल्दी ठीक हो जाते हैं, स्पेशली अगर उस एरिया में बाल भी हैं तो। जैसे फॉर एग्जांपल फोर आर्म या चेस्ट वगैरह में जहाँ पर बाल होते हैं वहाँ पर छोटे दाग आराम से लगाने की दवाइयों से ही ठीक हो जाते हैं। फिर बात करते हैं खाने की दवाइयों की। अगर मान लीजिए किसी को विटिलिगो बहुत ज़्यादा शरीर पे फैला हुआ है तो उस सिचुएशन में हमें खाने की दवाइयाँ भी देनी पड़ेंगी लगाने की दवाइयों के साथ साथ। बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव विटिलिगो में कई बार यूवी रेज़ की ज़रूरत भी पड़ती है। यूवी बी थेरेपी होती है, narrow band UV B to be more precise. ऐसी थेरेपीज़ स्किन में रंग वापस लाने में सक्षम होती हैं। इसके अलावा कभी-कभी सर्जरी की ज़रूरत भी पड़ जाती है। जैसे मान लीजिए किसी को अगर छोटा निशान है और वो लगाने की दवाइयों से ठीक नहीं हो रहा है, तो उस सिचुएशन में स्किन के किसी दूसरे हिस्से से स्किन को लेकर या स्किन में रंग पैदा करने वाले सेल्स को अलग करके उनको उस हिस्से में ट्रांसप्लांट करा जा सकता है, जिससे कि वो वहाँ पर रंग पैदा करना शुरू कर सकें और उस जो पैच है, जो भी जहाँ पर रंग नहीं आ रहा है, वहाँ पर सर्जरी के द्वारा भी रंग लाया जा सकता है। जब आप अपने स्किन के दागों पर ये दवाइयाँ लगाते हैं तो ये दवाइयाँ लगाने से आपकी स्किन की इम्यूनिटी जो है वो अल्टर होने लग जाती है या सप्रेस होने लग जाती है। उस वजह से वहाँ पर स्किन में कलर वापस आने लग जाता है। पहले ये कलर छोटी-छोटी बिंदियों के रूप में नज़र आता है, धीरे-धीरे करके पूरी स्किन में फैल के उसको कवर कर लेता है।
इसके बाद बात करते हैं, अगर मान लीजिए किसी को बहुत ज़्यादा एरिया पे सफ़ेद दाग या विटिलिगो की प्रॉब्लम है, ऐसी सिचुएशन में ज़रूरी हो जाता है कि हम खाने की दवाइयाँ दें। ख़ास तौर पे ऐसी सिचुएशन में जब आपको नए दाग आते ही जा रहे हैं, हर कुछ महीनों में आपको नए सफ़ेद दाग बन जाते हैं जो कि और ज़्यादा एरिया कवर कर लेते हैं, या फिर पुराने दाग जो हैं वो बड़े होते जा रहे हैं साइज़ में। ऐसी सिचुएशन में डिजीज़ को स्टेबलाइज़ करने के लिए स्टीरॉइड्स, एज़ाथायोप्रिन, साइक्लोस्पोरिन ऐसी दवाइयाँ जो कि इम्यूनिटी को थोड़ा सा कंट्रोल कर लेती हैं, ऐसी दवाइयों को देना ज़रूरी हो जाता है। ये सब दवाइयाँ डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेनी चाहिए। जब ये दवाइयाँ दी जाती हैं तो ये ऑटो इम्यून जो ये कंडीशन है उसमें इम्यूनिटी को हल्का सा दबा के आपके स्किन के कलर को जाने से बचा लेती हैं और कुछ सिचुएशन में रंग को वापस लाने में भी सक्षम हो जाती हैं। जब आपका ये स्किन का कलर जाना स्टेबलाइज हो जाता है, डिजीज़ स्टेबल हो जाती है, फिर कभी-कभी स्किन में रंग वापस लाने के लिए यूवी रेज़ का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यूवी रेज़ जो इसमें इस्तेमाल होती हैं वो आमतौर पे दो प्रकार की होती हैं, जैसे कि यूवी ए और UV B. Ultraviolet A rays या यूवी ए रेज़ सोरालेन नाम के केमिकल्स के साथ में इस्तेमाल की जाती हैं। यही केमिकल्स कुछ एक प्लांट्स में भी मौजूद होते हैं, इसीलिए आयुर्वेदिक रेमेडीज़ में भी कभी-कभी धूप दिखाने के लिए बोला जाता है, जो विटिलिगो के लिए आयुर्वेदिक रेमेडीज़ होती हैं। तो इसमें कैसा किया जाता है कि सोरालेन को या तो स्किन पर लगा के या फिर खाने की दवाइयों के तौर पर देकर आपको कुछ समय के बाद धूप दिखाने के लिए बोला जाता है। ये सोरालेंस जब धूप के एक्सपोजर में आते हैं तो स्किन में रंग पैदा करने में मदद करते हैं। इनको डॉक्टर की देखरेख में ही लिया जाना चाहिए क्योंकि इनसे साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। क्योंकि धूप में यूवी ए और यूवी बी रेज दोनों मौजूद होती हैं, इसलिए कभी-कभी इन केमिकल्स के साथ स्पेशल डिवाइसेस जिनमें सिर्फ यूवी ए निकलती है उसको भी कॉम्बिनेशन में सोरालेंस के साथ यूज़ किया जाता है। यूवी ए या पूवा थेरेपी, इसका इस्तेमाल तभी किया जाता है जब आपकी स्किन के जो निशान हैं वो स्टेबल हो चुके हैं, वो आगे नहीं बढ़ रहे हैं, ना ही नए निशान आ रहे हैं। अब बात करते हैं यूवीबी की। यूवीबी को तब भी यूज़ किया जा सकता है जब आपके स्किन में नए निशान आ रहे हैं, तब भी यूज़ किया जा सकता है जब स्किन में नए निशान आने बंद हो गए हैं। यूवीबी के लिए किसी केमिकल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यूवीबी या नैरो बैंड यूवीबी का इस्तेमाल बाय इटसेल्फ भी किया जा सकता है विदाउट टेकिंग एनी मेडिसिन या कोई दवाइयाँ वगैरह लिए बिना भी आप यूवीबी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यूवीबी में देने के दो तरीके होते हैं, या तो कोई स्पेशल चेम्बर्स होते हैं जिन्हें यूवीबी चेम्बर्स कहा जाता है। ऐसे एक मशीन के अंदर आप जाते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा विटिलिगो एक्सटेंसिव है, वो उस पूरी स्किन को यूवीबी से एक्सपोज कर सकते हैं और उनकी स्किन में वहाँ पर कलर आना शुरू हो सकता है।
अगर आपको बहुत छोटे एरिया में यूवीबी एक्सपोजर चाहिए, जैसे मान लीजिए किसी को अगर बहुत छोटे निशान हैं, तो उस सिचुएशन में वो यूवीबी के हैंड हेल्ड लैंप्स आते हैं, जिसमें कि आप उन लैंप्स को हाथों में पकड़कर उससे उसी एक स्पेसिफिक एरिया को आप आ, वो यूवीबी लाइट से एक्सपोज कर सकते हैं, जिससे कि वहाँ पर कलर आ सकता है। यूवीबी को काफ़ी सेफ़ माना जाता है, इसे प्रेगनेंसी और बच्चों में भी रिलेटिवली सेफ़ कहा गया है। अब बात करते हैं सर्जरी की। अगर किसी के निशान इन सब थेरेपीज़ के बावजूद भी ठीक नहीं हो रहे हैं, उस सिचुएशन में सर्जरीज़ की जा सकती हैं। इसमें स्किन के किसी और भाग से जहाँ पर स्किन में कलर मौजूद है, मान लीजिए थाइज़ या बटक्स, वहाँ से स्किन को लिया जाता है। स्किन के एक छोटे से ऊपरी परत को लिए लेकर उसमें से कलर पैदा करने वाले सेल लिए जाते हैं। ये कलर पैदा करने वाले सेल को फिर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है जहाँ पर आपको रिक्वायरमेंट है, जहाँ पर भी सफ़ेद दाग हैं। इसके अलावा कई बार वो पूरी स्किन ही ट्रांसफ़र कर दी जाती है जहाँ पर सफ़ेद दाग हैं उसको। ऐसी सिचुएशन में इसको स्प्लिट थिकनेस स्किन ग्राफ्टिंग कहा जाता है। कभी-कभी स्मैश ग्राफ्टिंग भी की जाती है। ये सब मेथड्स हैं जिसमें कि स्किन के एक हिस्से से दूसरे हिस्से में कलर पैदा करने वाले सेल्स को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, जिससे कि सफ़ेद दाग में रंग वापस आ जाता है। अब हम बात करते हैं विटिलिगो या सफ़ेद दाग की बीमारी के इलाज में कौन सी डाइट अच्छी रहती है। तो इसमें आपको जो याद रखना है वो ये कि एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर जो डाइट है वो आपके लिए ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर आप फ्रूट्स लेते हैं तो विटामिन ए जैसे कि आप कैरेट्स ले सकते हैं, विटामिन सी के लिए आप सिट्रस फ्रूट्स ले सकते हैं जैसे कि ऑरेंजेस या लेमन्स। ये सब चीज़ें आप अपनी डाइट में इंक्रीज़ करके अपने एंटीऑक्सीडेंट लेवल्स को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा एंटीऑक्सीडेंट्स ग्रेप्स, अनार, इन सब चीज़ों में भी मिलते हैं। इन सब फ्रूट्स को खाने से जब आपकी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट्स बढ़ जाते हैं तो वो एंटीऑक्सीडेंट्स आपकी बॉडी के ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को थोड़ा सा कम कर देते हैं। ऐसा होने से जो स्किन में जो डैमेज चल रहा होता है मेलानोसाइट्स को या रंग पैदा करने वाले सेल्स को, वो डैमेज स्लो डाउन या बंद हो जाता है और आपकी स्किन में रंग वापस आना शुरू हो सकता है। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब आप डाइट लेते हैं तो उसमें हरी पत्तेदार सब्जियां थोड़ा ज़्यादा हों, इनसे भी आपको काफ़ी सारे विटामिन्स और मिनरल्स मिलते हैं। अगर आपके इलाज में स्टीरॉइड्स नाम की दवाइयाँ चल रही हैं खाने के तौर पर, तो ये दवाइयाँ आपकी बॉडी में नमक की मात्रा को बढ़ा सकती हैं, तो आपको नमक थोड़ा सा कम लेना है जब आप डाइट लेते हैं। साथ ही साथ कैल्शियम रिच फूड जैसे मिल्क प्रोडक्ट्स, दूध, दही, पनीर एट्सेट्रा आपको ज़्यादा लेना है डाइट में, ताकि आपकी बॉडी में कैल्शियम अच्छी मात्रा में रहे। कई बार मरीज़ हमसे आके ये पूछते हैं कि हमें किस चीज़ का परहेज़ करना चाहिए। हम किसी भी परहेज़ के लिए ज़्यादा नहीं बोलते हैं मरीज़ों को, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा डाइटरी रिस्ट्रिक्शंस करेंगे विटिलिगो में तो आपको न्यूट्रिशन की कमी हो सकती है। जो प्रोटीन, जो मिनरल्स, जो विटामिन्स आपको चाहिए इस दौरान आपकी डाइट में, जो भी इलाज के समय भी आपको स्ट्रॉन्ग रखने के लिए चाहिए, तो वो अगर आप नहीं लेंगे तो आपकी बॉडी ट्रीटमेंट को अच्छे तरीके से झेल ही नहीं पाएगी। जैसे कि स्टीरॉइड्स खा जब आप ले रहे हैं, स्टीरॉइड्स खाने के तौर पर आप ले रहे हैं, तो आपको न्यूट्रिशन अच्छा चाहिए उस टाइम पर, वरना आपकी बॉडी में इन्फेक्शंस भी हो सकते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा परहेज़ नहीं करने हैं इस समय पर।
इसके अलावा अब हम बात करते हैं कि जनरल मेजर्स क्या होने चाहिए, आप और निशानों को बनने से बढ़ने से कैसे रोक सकते हैं। आपको ये ध्यान देना है कि आपको बहुत टाइट कपड़े नहीं पहनने हैं। ऐसे कपड़े जो कि स्किन में रगड़ क्रिएट करते हों वो विटिलिगो के दाग को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा घड़ी, अंगूठी ऐसी सब चीज़ें भी कम से कम ही पहनें। जब भी कपड़े पहनें जितना लूज़ हो सके उन्हें लूज़ करके पहनें। इसके अलावा भी अगर आप कुछ और ऐसे काम करते हैं जिनमें त्वचा पर रगड़ लगती है तो उन कामों को अवॉइड करें। स्किन पे जितना फ्रिक्शन होगा उतना विटिलिगो बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको विटिलिगो है तो आपको परेशान नहीं होना चाहिए। विटिलिगो का इलाज आजकल की डेट में बहुत ईजीली हो जाता है। आप आराम से अपने डॉक्टर को दिखाकर, अपने डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखाकर इसका इलाज आराम से करवा सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि विटिलिगो का इलाज जल्दी शुरू करवाना भी ज़रूरी होता है। ये अर्ली स्टेजेस में अगर आप ठीक करवाने की कोशिश करेंगे तो इसका इलाज थोड़ा ईजिली हो जाता है। अगर विटिलिगो को फैलने का मौका देंगे तो इलाज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इस वीडियो में मैंने आपको विटिलिगो से संबंधित सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है। फिर भी यदि आपके कुछ क्वेश्चंस हों तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उनका आंसर देने की कोशिश करूँगा।
Please subscribe to our channel and for more such videos and information, please click on the bell icon. You can also follow us on Facebook, Twitter and Instagram.